स्वागत है आपके अपने YouTube channel Tally with Vishnu sir में। तो आज हम लोग देखेंगे job costing, ठीक है। Job costing में क्या क्या टॉपिक होगा, transfer of materials, consumption entry, raw materials of finish goods, और आपको मिलेगा cost centre for job costings. उसके बाद आपको मिलेगा define rate of finish goods, project work, ठीक है। तो इस पूरे पूरे क्वेश्चंस का पूरा पूरा क्वेश्चंस होगा, प्रोजेक्ट वाइज क्वेश्चंस है और उसका पूरा सोल्यूशन है, ठीक है। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है job costing, जिसका काम होता है किसी भी रॉ मटेरियल्स को मिला करके फिनिश गुड्स बनाना, यही काम होता है, ठीक है। और फिनिश गुड्स जब बनेगा तो उसका क्या प्राइस होगा, वो सारे चीज़ें आप इसमें दो तरीके का होता है job costing. एक और आपको पढ़ाएंगे जिसको हम लोग बोलते हैं बिल ऑफ मटेरियल, वो भी आपको मिलेगा नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। आने वाला वीडियो वो भी मिलेगा नेक्स्ट वीडियो में job costing, तो वो भी आपको job costing में बिल ऑफ मटेरियल बताएंगे, ठीक है। तो आज हम लोग देखेंगे job costing में। चलिए देखते हैं, हम लोग आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे अपने क्वेश्चंस पे लेके आते हैं। देखिए job costing में क्या क्या हम लोग को पढ़ना है। Transfer of materials from one godown to another godown, ठीक है। मतलब कि हम अपने मटेरियल्स को TRANSFER करेंगे एक गोडाउन से दूसरे गोडाउन। दूसरा नंबर ऑप्शन है, दूसरा नंबर पॉइंट है consumption of materials at different locations. और अगला पॉइंट है raw materials to finish goods, मतलब रॉ मटेरियल्स से हम लोग फिनिश गुड्स बनाएंगे। Define rate of finish goods, ये तो दिया हुआ भी रहता है और बनता भी है। Cost centre for job costing और प्रोजेक्ट वर्क, ठीक है। तो चलते हैं हम लोग अपना प्रोजेक्ट स्टार्ट करने। प्रोजेक्ट में यहाँ है कि take one project by company, project का नाम है नेटवर्किंग ऑफ एसबीआई और कहाँ पे बनेगा तो आरा में, क्योंकि लोकेशन उसका आरा है रॉ मटेरियल का, नियर कतीरा, ठीक है। तो चलते हैं हम लोग, पहले से एक कंपनी मेरा बना हुआ है TALLY WITH VISHNU SIR का, तो हम इसमें job costing के लिए कॉस्ट सेंटर यस करेंगे। क्या यस करेंगे? Cost centre. आप क्वेश्चंस में देखिएगा तो यहाँ सीधा सीधा लिखा हुआ है कि प्रोजेक्ट का नाम एक दिया हुआ है और वो कहाँ पे है, तो आरा लोकेशन पे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, एक job costing बनानी होगी। तो job costing बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, कॉस्ट सेंटर बनाना होगा job costing के लिए। तो चलिए कॉस्ट सेंटर पहले ऑन कैसे होता है, एफ इलेवन एफ वन, ठीक है। और यहाँ पे देखिए नज़र आएगा मेंटेन कॉस्ट सेंटर को यस कीजिए। और दूसरा नंबर है कि maintain more than one payroll और कॉस्ट कैटेगरी, ये दूसरा नंबर नहीं सॉरी तीसरा नंबर है कि maintain more than one payroll और कॉस्ट कैटेगरी। तो कॉस्ट कैटेगरी से हमको कोई लेना देना है नहीं, हमको तो कॉस्ट सेंटर से का मतलब है। तो आप वन और टू ऊपर से दोनों ऑप्शंस देखिए, यहाँ पे ऑप्शंस का नाम पढ़िए, मेंटेन कॉस्ट सेंटर्स, इसको हम यस रखेंगे। अगला है use cost centre for job costing, इसको यस रखेंगे, ठीक है।
तो दोनों ऑप्शंस को यस रख के हम क्या किए, एक्सेप्ट करा लिए। एक्सेप्ट कराने के बाद चले जाएंगे। फिर अगला क्वेश्चन मेरा क्या कह रहा है कि प्रोजेक्ट वर्क आपको मिलेगा। प्रोजेक्ट पे ध्यान दीजिए, प्रोजेक्ट आपका क्या है, नेटवर्किंग ऑफ एस बी। तो हम पहले प्रोजेक्ट बनाएंगे, तो प्रोजेक्ट कहाँ बनेगा, कॉस्ट सेंटर में क्रिएट करेंगे। कहाँ से क्रिएट होगा तो job costing का वीडियो आपको आई बटन पे मिल जाएगा। आप आई बटन पे प्रेस करके job costing का वीडियो आप job costing कर रहे हैं, उसको क्या बोलते हैं, कॉस्ट सेंटर का वीडियो आप आसानी से देख सकते हैं। चलिए तो account info cost centre create क्या है, नेटवर्किंग ऑफ एसबीआई हम बना लिए। और यहाँ पे एक ऑप्शन यस करना होगा, use for job costing, yes करके एक्सेप्ट करा दीजिए, बन गया। अब आपको क्या करना है, दूसरा नंबर आपका क्वेश्चन बोल रहा था कि आपको अलग-अलग जगह से अलग-अलग गोडाउन से सामान को TRANSFER करना है, ठीक है। तो हमको गोडाउन ऑन करना पड़ेगा। कैसे ऑन होता है, एफ इलेवन एफ टू, और यहाँ जाएंगे मल्टीपल गोडाउन्स को क्या करेंगे, यस और एक्सेप्ट करा देंगे। चलिए एक गोडाउन हम बना लेते हैं, इन्वेंट्री इन्फो गोडाउन, और गोडाउन का नाम होगा आरा। यहाँ पे देखिए एड्रेस हमसे नहीं मांग रहा है कि आरा नियर कतीरा था ना, एड्रेस नहीं मांग रहा है, तो एफ ट्वेल्व बटन प्रेस करेंगे और बोलेंगे provide address for godown, yes कर देंगे। अब देखिए एड्रेस मांगने लगा, कहाँ है, नियर कतीरा। आपके भी सिस्टम में अगर नहीं मांगेगा तो आप एफ ट्वेल्व बटन दबाइएगा और गोडाउन के एड्रेस को ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। आप नीचे बटन करके आए तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है अलाउ स्टोरेज ऑफ मटेरियल्स, तो हमको स्टोर करना है, ठीक है, अलाउ किए यस। अगला पूछ रहा है कि सेट जॉब या प्रोजेक्ट फॉर job costing, हाँ भाई इस गोडाउन के लिए हम लोग नेटवर्किंग ऑफ एसबीआई का प्रोजेक्ट बनाए हैं, एक्सेप्ट करा लिए, बन गया। आगे का क्वेश्चन मेरा कह रहा है कि प्रोजेक्ट हम ले लिए, अब आपको क्या करना है, परचेज करना है। ये परचेज का क्वेश्चन है, किससे करना है, तो कंप्यूटर वाटिका से। कहाँ करना है, तो मेन लोकेशन पे। मेन लोकेशन क्या होता है, गोडाउन का मुख्य भाग। कोई भी जगह होता है गोडाउन अपने में एक पहले से गोडाउन बना के रखता है जिसका नाम क्या होता है, मेन लोकेशन। तो परचेज हम लोग करने चलेंगे, चलिए परचेज करते हैं। अकाउंट इन्फो एफ नाइन, किससे करना है, तो कंप्यूटर्स वाटिका बना नहीं है तो बनाएंगे, alt C, C O M P U T E R S Vatika, कहाँ होगा, तो सन्ड्री क्रेडिटर में। ये सारे चीज़ें आप करना जानते हैं। उसके बाद हम लेंगे P U R C H A C purchase का लेजर। अगर आप नहीं जानते ये चीज़ें तो आप अंत का वीडियो ज़रूर देखिए, आपको मिलेगा परचेज सेल। पीछे का प्रीवियस वीडियोस देखिए, परचेज सेल कैसे कैसे किया जाता है, इन्वेंट्री का, इन्वेंट्री वाले प्लेलिस्ट को खोलिएगा तो आपको नज़र आएगा। चलिए हम देखते हैं सीपीयू क्या क्या खरीदना है। सीपीयू पचास पीस पचासी सौ, तो आइटम भी नहीं बनाया, अल्ट सी करके बनाइए। सीपीयू कितना है पीस के हिसाब से है तो पीस बना लिए, कितना है तो पचास पीस। किस लोकेशन पे, मेन लोकेशन पे पचास पीस, रेट कितना था तो पचासी सौ, एक्सेप्ट करा लिए। अगला क्या है, मॉनिटर पच्चीस सौ, मॉनिटर नहीं बना है तो बनाएंगे, मॉनिटर पीस में ही बनेगा और कहाँ का है तो पचास पीस पच्चीस सौ, मेन लोकेशन पे पचास पीस और रेट हो गया पच्चीस सौ, ठीक है। उसके बाद आपका मॉनिटर के बाद आपका क्या है, देखिए अपने क्वेश्चंस में, क्वेश्चंस का एक बार स्क्रीनशॉट लेकर के लिखिए, उसके बाद आप रन करिए। देखिए अगला क्वेश्चन है मॉनिटर के बाद line cable R J forty five switch, तो हम याद कर लेते हैं। मॉनिटर के बाद क्या है आपका लाइन केबल, तो बनाना पड़ेगा लाइन केबल। इसका यूनिट क्या था, तो इसका यूनिट लाइन केबल का था एफ टी फीट। आप फीट को ले लिए और एक्सेप्ट कराइए। कितना कहाँ था तो मेन लोकेशन पे, और क्वांटिटीज़ में जाइए, बोलिए कि कितना है तो एक हज़ार फीट पंद्रह रुपया पर फीट। देखिए एक बार क्वेश्चन से वेरीफाई कर लेते हैं, एक हज़ार फीट और पंद्रह रुपया पर फीट। अगला क्या है, R J forty five, R J forty five ये पीस में है और कहाँ पे, तो मेन लोकेशन पे ढाई सौ पीस और ढाई रुपया पर पीस, ठीक है। उसके बाद स्विच है, स्विच भी नहीं बना है, स्विच भी बना लेते हैं। स्विच किस में बनेगा, तो पीस में बनेगा। पीस में बनाने के बाद मेन लोकेशन पे कितना पीस है स्विच, तो स्विच आठ पीस है और इसका रेट है बत्तीस सौ रुपया पर पीस। देखिए एक बार वेरीफाई कर लीजिए, स्विच आठ पीस बत्तीस सौ रुपया पर पीस। मोडेम कीबोर्ड माउस, आपकी बार modem M O D E M modem ये भी पीस में है और मेन लोकेशन पे एक पीस और कितना रेट है इसका, तो पंद्रह सौ रुपया। उसके बाद हम यहाँ पे बनाए keyboard, K E Y B O A R D keyboard and mouse, क्या है ये भी पीस में है और ये मेन लोकेशन पर खरीदा रहा है एक पीस पाँच सौ रुपये के, हो गया। आगे कर ये एक पीस नहीं है, इसको आप पचास पीस मानिए, क्योंकि आगे आकर के देखिए कीबोर्ड माउस पचास पीस मिलेगा, इसको पचास पीस खरीद लीजिए। क्वेश्चंस लिखने में थोड़ा सा गलती हुआ है, आप पचास पीस इसको बना लीजिए, ठीक है। तो यहाँ तक मैं बोले कोई दिक्कत है, यहाँ पे पचास पीस होगा, इसके जगह पे कुछ लिख लीजिएगा लोग, हम आपको दिखा दे रहे हैं। तो ये दिमाग में रखिएगा, यहाँ पे आपको पचास पीस लिखना है, ये जो है यहाँ पे पचास कर लीजिएगा, ठीक है। ये पचास पीस है, एक नहीं है। चलिए तो इतना दूर देख लिए। इसके बाद आपको क्या करना है, पचास पीस। चलिए उसके बाद नीचे आइए और इसको एक्सेप्ट करा दीजिए। हो गया, परचेज का ट्रांजेक्शन मेरा हो गया। सॉरी, इसमें विथ ट्रांसपोर्टिंग चार्ज भी था ना। चलिए परचेज एडिट करते हैं। नीचे लेके गए, बोले ट्रांसपोर्टिंग चार्ज भी इसमें एंट्री करना है भाई, कैसे होगा? पेज अप बटन दबाएंगे, एडिट होता है, आपको बताए हैं। सबसे नीचे लेके चले जाएंगे, कहाँ पे? सबसे नीचे, हर एक एक आइटम्स के बाद देखिए कीबोर्ड माउस जैसे एंट्री हुआ यहाँ तक आ गए। एडिशनल कॉस्ट की एंट्री कहाँ की जाती है? जब तक ये लाइन से ऊपर है, इसके नीचे आना है, मतलब एक बार जैसे ही हम यहाँ पे जाएंगे और बोलेंगे एंड ऑफ लिस्ट कीजिए, तो यहाँ पे आपसे मांगेगा लेजर। तो अब यहाँ पे बनाना होगा ट्रांसपोर्टिंग चार्ज का लेजर कहाँ होगा, तो इनडायरेक्ट एक्सपेंस में। कॉस्ट सेंटर नो कर दीजिए क्योंकि कॉस्ट सेंटर से तो कोई हमको मतलब नहीं है। कितना है ट्रांसपोर्टिंग चार्ज, तो पाँच सौ रुपये। इंटर बटन दबा के एक्सेप्ट करा देंगे। तो ये मेरा परचेज का ट्रांजेक्शन था, ऑलमोस्ट ये वाले ट्रांजेक्शन आप कर लीजिएगा, ठीक है। अगला है TRANSFER ऑल नेटवर्किंग मटेरियल्स, ठीक है। जो भी नेटवर्किंग के मटेरियल्स थे वो सारे TRANSFER होकर कहाँ चले गए, मेन लोकेशन से आरा GODOWN। TRANSFER करने के लिए आपको वाउचर बताए थे कि वाउचर का नाम होता है अल्ट के stock journal और उसका की होता है अल्ट के साथ एफ सेवन। जैसे ही अल्ट के साथ एफ सेवन दबाइएगा, देखिए TRANSFER ऑफ मटेरियल्स दिखेगा, ठीक है। अगर आपको TRANSFER करना है तो कुछ नहीं कीजिए, सीधा सीधा जाइए और बोलिए कि TRANSFER करना है। यहाँ पे पूछेगा क्या क्या चीज़ें, तो जो जो चीज़ें होंगा, जैसे सीपीयू था कहाँ पे, तो मेन लोकेशन पे, कितना, तो पचास पीस, रेट खुद ही आ जाएगा। सीपीयू के बाद कीबोर्ड माउस था, मेन लोकेशन पे ही था, पचास पीस था। जो जो भी चीज़ें हैं वो सारे चीज़ें का एंट्री कर लेंगे, ठीक है। अगला है लाइन केबल, कहाँ था, मेन लोकेशन पे, एक हज़ार फीट। हर एक एक आइटम्स जो आपके नेटवर्किंग मटेरियल्स थे, ठीक है। तो कितना था मोडेम, मोडेम एक ही पीस था। उसके बाद आपका मोडेम के बाद मॉनिटर रहा मेन लोकेशन पे पचास पीस। उसके बाद मॉनिटर के बाद आपका आर जे फोर्टी फाइव रहा मेन लोकेशन पे ढाई सौ पीस। उसके बाद आपका स्विच रहा, ठीक है, कहाँ पे, मेन लोकेशन पे ही। और ये कितना है स्विच, स्विच देख लीजिए, स्विच आठ पीस है। तो हमने क्या किया, तीन तीन छः एक सातों आइटम्स की एंट्री हो गई। इंटर बटन दबा के अब राइट साइड में जाएंगे कि आपको ये सारे चीज़ें ले कहाँ जाना है। ये सोर्स था और ये डेस्टिनेशन है। हम फिर से बोले सीपीयू ही है, आरा GODOWN में ले जाएंगे पचास पीस, जितना लिए रहेंगे उतना ही ना आएगा। कीबोर्ड है, आरा GODOWN में ही ले जाएंगे पचास पीस। अगला है कीबोर्ड के बाद लाइन केबल, ये लाइन केबल कितना है तो एक हज़ार फीट। उसके बाद मोडेम है, मोडेम भी है कितना, तो मोडेम वन पीस है। उसके बाद मोनीटर है, तो मोनीटर भी आरा में ही है और मोनीटर भी पचास पीस है। उसके बाद आर जे फोर्टी फाइव है। मतलब हर एक एक आइटम्स की एंट्री करेंगे। हम इतने आइटम्स ले लिए हैं, आप ज़रूरी नहीं है इससे ज़्यादा भी आइटम्स आपको मिल सकता है और कम भी मिल सकता है, तो आप इससे टेंशन में ले लीजिएगा, सबकी एंट्री करना। मतलब कि हम एक तरफ सोर्स का काम कर लिए कि ये ये सामान था यहाँ यहाँ पे इतने इतने क्वांटिटी से, कहाँ ले जाना है तो यही सामान आरा में ले जाना है, इतने क्वांटिटी से एक्सेप्ट करा दीजिए। देखना है तो आप देखिए परचेज किए थे हम कहाँ पे, मेन लोकेशन पे, आकर के डिस्प्ले में जाइए, बोलिए invent statement of inventory godown. अब मेन लोकेशन पे देखिएगा कुछ नहीं दिखाएगा, आरा में देखिएगा सारे आ जाएंगे, क्योंकि हम क्या किए हैं अब, अब मेन लोकेशन से उठा के आरा में कर दिए। तो ये वाले क्वेश्चंस में कहीं दिक्कत है। अगला आपका क्वेश्चन है पेड नेटवर्क टेक्नीशियन चार्ज पंद्रह हज़ार against networking of S B I project. मतलब हमको पेमेंट करना है और वो कैसा चार्ज है, तो एफ आई बटन दबाएंगे, network technician charge, alt C, network technician charge, ये क्या होगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंस। अब देखिए हमको यहाँ पे दे दिया गया क्वेश्चन में कि यह अगेंस्ट करना है networking of S B I project पे। जैसे ही प्रोजेक्ट की बात आएगी कॉस्ट सेंटर यस होगा, क्योंकि कॉस्ट सेंटर में ही हम लोग प्रोजेक्ट बनाए हैं। याद रखिएगा जैसे ही प्रोजेक्ट की बात आएगी कॉस्ट सेंटर यस। पंद्रह हज़ार रुपया देना है, कौन कॉस्ट सेंटर है तो networking of S B I. Enter button दबाएं और कैश दे दिए। तो बोलिए ये वाले क्वेश्चन करने में कोई दिक्कत है। अगला है पेड नेटवर्क हेल्पर चार्ज पाँच हज़ार against networking of S B I. फिर हम बनाएंगे नेटवर्किंग, सॉरी हेल्पर चार्ज बना देते हैं, हेल्पर चार्ज, ये भी इनडायरेक्ट एक्सपेंस होगा और प्रोजेक्ट का बात है तो कॉस्ट सेंटर ऑन होगा। कितना, तो पाँच हज़ार रुपया और कैश दे रहे हैं। सेम जैसा वो है वैसा ही यही है। अब अगला आपका क्वेश्चन बोलता है कि रिकॉर्ड कंजप्शन, हमको क्या करना है, कंजप्शन रिकॉर्ड करना है। तो जो कंजप्शंस करना है इसके लिए आपको क्या करना होगा, एक क्लास बनाना पड़ेगा। उस क्लास का नाम क्या है, कंजप्शन। कहाँ बनेगा, क्योंकि अभी आप क्या खोले हैं जिसका नाम था स्टॉक जर्नल, जिसका काम है TRANSFER OF MATERIALS, ये केवल TRANSFER करेगा। लेकिन हमको क्या करना है, सामान बनाना है। तो इसके लिए हम लोग एक क्या करेंगे, इसमें क्लास बनाएंगे। क्लास का नाम क्या होगा, तो पहले जाइए अकाउंट इन्फो, वाउचर का टाइप अल्टर, और उसका नाम है स्टॉक जर्नल।
क्लास कहाँ बनता है तो राइट साइड में नाम लिखा जाता है क्लास का। हम लिख लें क्या, क्लास का नाम जो भी आपको लिखना है लिखिए, C O N S U M P T I O N, consumption ही लिख लेते हैं। जैसे इंटर दबाएं देखिए क्लास कंजप्शन के लिए क्या करना होगा हमको, कंजप्शन वाले को यस करना होगा, मतलब दूसरा use class for job costing consumption, yes करके एक्सेप्ट करा दीजिए, बात खत्म हो गया। अब आप जैसे ही कंजप्शन करने चलिएगा, अल्ट के साथ एफ सेवन बटन दबाइएगा तो पूछे कंजप्शन करना है, अगर आपको TRANSFER करना होगा तो नॉट एप्लीकेबल, कंजप्शन करना होगा तो कंजप्शन। यहाँ जाएंगे वही सेम चीज़ खुल के आया कि नहीं खुल के आया, खुल गया। अब क्या क्या लग रहा है, अब ये चीज़ें यहाँ पे देखना है। तो अब आपके क्वेश्चंस को एक बार क्या कीजिए, स्क्रीनशॉट्स ले लीजिए, उसके बाद आप समझते रहिए, ठीक है। आइटम्स क्या है, सीपीयू कितना पीस लगा, आरा लोकेशन से कितना पीस, पचास पीस हो गया। अगला क्या है, मॉनिटर कितना पीस लगा, आरा से ही पचास पीस। उसके बाद क्या है, कीबोर्ड माउस कहाँ से लगा, आरा से लगा, कितना, पचास पीस। अगला है LAN, LAN cable Ara godown से ही, और कितना, तो आठ सौ फीट। अगला है स्विच, आप हर एक एक आइटम्स की एंट्री कर लेंगे। स्विच छः पीस, उसके बाद लगा R J forty five Ara godown से ही, और कितना पीस लगा, डेढ़ सौ पीस। उसके बाद आपका मोडेम है, ये कितना, तो एक पीस, कहाँ पे था, तो आरा में, और वन पीस, ठीक है। यही सारे मेरे जो भी थे आइटम्स थे, इतने सारे लगे। और बन के क्या आया, देखिए यहाँ पे इस साइड लिखेंगे हम लोग फिनिश, ये रॉ मटेरियल्स, और इस साइड लिखेंगे फिनिश गुड्स। तो बन के क्या आया देखिए क्वेश्चंस में कि आफ्टर कंजप्शन मिलाने के बाद आपका एक प्रोडक्शन बना, उस प्रोडक्शन का नाम हुआ नेटवर्किंग पीसी, कै गो बना, तो पचास पीस, ठीक है। चलिए हम यहाँ आए और बोले कि आफ्टर कंजप्शन हमको क्या बन के मिला, तो alt C networking PC, PC piece में बनेगा, कितना पीस बना, तो आरा गोडाउन में ही पचास पीस। अब बताइए पचास पीस तो बन गया, तो रेट कहीं ना कहीं दिख, कहीं दिख रहा है रेट, यहाँ पे दिख रहा है कि छः लाख आठ हज़ार पचहत्तर गो रुपया बनाने में लगा, बना कितना, पचास पीस। तो रेट तो कहीं नहीं नज़र आ रहा है, इसी को हम लोग बोलते हैं रेट डिफाइन। तो रेट डिफाइन कैसे करेंगे, अगर आपके पास काबिलियत है कैलकुलेशन करने का तो कैलकुलेशन कीजिए, नहीं तो एक बार इंटर दबा दीजिए, जो यहाँ लिखा हुआ वो यहाँ पुट कर दीजिए, six zero eight zero seven five. देखिए रेट ऑटोमेटिकली आ गया बारह हज़ार एक सौ इकसठ रुपये पचास पैसा।
नहीं तो आपको कैलकुलेशन ही करना है तो क्या करेंगे, वहाँ जाएंगे, बोलेंगे अल्ट सी, क्या बोलेंगे, अल्ट सी, छः जीरो आठ जीरो सात पाँच, यहाँ देखिए नीचे नज़र आ रहा है बटा पचास, इंटर बटन दबाइएगा वो भी उतना ही आ जाएगा, ठीक है। तो आप इस तरीके से कैलकुलेशन करके इसको क्या करेंगे, एक्सेप्ट करा देंगे। तो एक काम हम लोग कर लिए कि सामान बना लिए, बनाने के बाद अब इसको बेच देना है जो भी है। तो हमको एफेक्ट करना होगा किसको, तो एसबीआई को। ये क्या होगा, संडे डेटर। सेल करना है तो एक सेल्स का लेजर बनेगा। क्या क्या बेचना है तो बोल देंगे नेटवर्किंग पीसी, कहाँ से, आरा गोडाउन से पचास पीस। अब रेट यहाँ नज़र आ रहा है आपको पैंतीस हज़ार रुपया पर पीस हो गया, एक्सेप्ट करा दीजिए, बिक गया। तो मेरा सारा क्वेश्चंस यहाँ पे कवर अप हो गया, जितने भी हम आपके दिए हुए थे वो सारे क्वेश्चंस कवर अप हो गए, ठीक है। तो इस तरीके के वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।